22 जुलाई से भगवान भोले शंकर का प्रिय मास सावन प्रारंभ होने जा रहा है। सभी शिव भक्तों के लिए हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी सावन की विशेष तिथियों पर हमारी संस्थान में शिव रुद्राभिषेक का आयोजन किया जा रहा है। शिव जी की कृपा प्राप्त करने के लिए आज ही इस पूजा से जुड़े। हर हर महादेव।
शिक्षा से अधिक मूल्यवान कुछ भी नहीं है। इसे केवल अथक परिश्रम से ही प्राप्त किया जा सकता है। यानी शिक्षा व्यक्तित्व निर्माण में अत्यंत आवश्यक है। यदि व्यक्ति शिक्षित होगा तो वह अपने जीवन को संवारने में और उसे ऊंचाइयों तक ले जाने में सामर्थ्यवान भी होगा। उसे हासिल करने के लिए हमें निरंतर मेहनत करना जरूरी है। इसलिए शिक्षा मेहनत और समर्पण से प्राप्त होती है। इसके बिना व्यक्ति को शिक्षा प्राप्त नहीं होती और शिक्षित व्यक्ति अपने समाज के निर्माण में, अपने व्यक्तित्व के निर्माण में एक अहम भूमिका निभाता है। इसीलिए शिक्षा का महत्व समझिए और मेहनत और लगन से शिक्षित होने का पूर्ण प्रयास कीजिए। नमस्कार, मैं nidhi shrimali आपके अपने इस YouTube channel में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज मैं आपके सामने 14 जुलाई रविवार का दैनिक राशिफल लेकर उपस्थित हुई हूँ और सबसे पहले आते हैं आज के पंचांग पर। तो आषाढ़ मास की शुक्ल पक्ष की अष्टमी तिथि आज है, जो कि शाम पाँच बज के पच्चीस मिनट तक रहेगी। उसके बाद नवमी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। चित्रा नक्षत्र भी आज के दिन आ रहा है, जो कि रात्रि दस बजकर छः मिनट तक रहेगा। उसके बाद स्वाति नक्षत्र प्रारंभ हो जाएगा। चंद्रमा आज तुला राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। सिद्ध योग आज के दिन बन रहा है। शुभ समय जिसे हम गुलिक काल के नाम से जानते हैं, उसका टाइम पीरियड दोपहर तीन बजे से लेकर चार बजकर तीस मिनट तक रहेगा। वहीं राहु काल का समय दोपहर चार बज के तीस मिनट से सायं छः बजे तक रहेगा। दिशा शूल आज पश्चिम दिशा में रहेगा। यदि इस दिशा में यात्रा करना आवश्यक हो तो घी खाकर आप इस दिशा में यात्रा कर सकते हैं। तो बढ़ते हैं आगे और आज आते हैं आज के दैनिक राशिफल पर। आज रविवार का दिन है और आज के दिन यदि भगवान श्री गणेश को आप राशि के अनुसार भोग लगाएंगे तो डेफिनेटली विघ्नहर्ता गणेश जी का आशीर्वाद सदैव आप पर बना रहेगा। तो आज के दिन इन उपायों को जानने के लिए वीडियो के अंत तक आप मेरे साथ बने रहिए। शुरुआत करते हैं प्रथम राशि यानी मेष राशि से। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन सप्तम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके दाम्पत्य जीवन के सुखों को बढ़ाएगा। वहीं लव रिलेशनशिप में आज के दिन आप अपने मन की बात अपने लव मेट को बता पाएंगे। व्यापार में आप कोई भी कार्य कर रहे हैं तो थोड़ा सा सावधानी के साथ आगे बढ़िए। पार्टनरशिप में काम न करें तो आपके लिए बेहतर रहेगा। मेष राशि के जातकों को भगवान श्री गणेश को बादाम और लड्डू का भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं वृषभ राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन छठे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज का दिन आपके स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं को दूर करता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन ननियाल से शुभ समाचार प्राप्त होंगे। आज के दिन कोई भी कार्य आप जल्दबाजी में नहीं करेंगे, शत्रु परास्त होंगे। रुपए पैसों से संबंधित कार्यों में आ रही बाधाएं दूर होगी। वृषभ राशि के लोग श्री गणेश को नारियल और मिश्री का भोग लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा गुलाबी, शुभ अंक रहेगा पांच। अब आते हैं मिथुन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन पांचवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन सावधानी के साथ आपको अपने जीवन में आगे बढ़ना होगा। खासकर विद्यार्थी वर्ग को अथक परिश्रम की आवश्यकता रहेगी। पढ़ाई में कुछ डिसअपॉइंटमेंट आपको जरूर हो सकता है, पर मेहनत से आप जल्दी ही रिकवरी कर लेंगे। आज के दिन वर्क प्लेस पर अपने अधिकारियों के साथ में आपको अच्छी ट्यूनिंग बनाकर रखनी होगी, वरना मिसअंडरस्टैंडिंग हो सकती है। आज के दिन जो भी मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत को सही पाथ पर आगे बढ़ाना है। इसके लिए आपको ये ऑब्जर्वेशन करना होगा कि मेहनत सही दिशा में जा रही है या नहीं। मिथुन राशि के लोग मूंग के लड्डुओं का भोग गणेश जी को लगाएं, इससे उनकी विशेष कृपा आपको प्राप्त होगी। आपका शुभ रंग रहेगा भूरा, शुभ अंक रहेगा तीन। अब आते हैं कर्क राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन चौथे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज के दिन आर्थिक समस्याएं बढ़ सकती है। बजट देखकर आपको चलना होगा। अचानक धन लाभ के योग बनेंगे। आज के दिन आप अपनी मैच्योरिटी से कोई बड़ा नुकसान टालने में सफल होंगे। सामाजिक मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी और कोई बड़ी इच्छा आज के दिन पूर्ण हो जाएगी। कर्क राशि के लोग मक्खन, खीर और लड्डुओं का भोग भगवान श्री गणेश को लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा ग्रे, शुभ अंक रहेगा दो। अब आते हैं सिंह राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन तीसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। अतः आज आपके बल और पराक्रम में वृद्धि होगी। भाई बहनों का साथ और सहयोग आपको भरपूर देखने को मिलेगा। कोई बड़ी इच्छा पूर्ण हो जाएगी। आज के दिन मित्रों की संख्या में भी वृद्धि होगी। सिंह राशि के लोगों को गणेश जी को बूंदी के मोदक और छुआरे का भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मैरून, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं कन्या राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दूसरे भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके पारिवारिक सुखों में वृद्धि करेगा, कुटुंब में मान सम्मान को बढ़ाएगा। वहीं आज के दिन कोर्ट कचहरी से संबंधित मामलों में थोड़ी सी सजगता दिखानी होगी। सरकारी कार्यों में आ रही बाधाएं दूर हो जाएगी। कन्या राशि के लोग भगवान श्री गणेश को हरे फल या किशमिश का भोग लगाएं। आपका शुभ रंग रहेगा नीला, शुभ अंक रहेगा छह। अब आते हैं तुला राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन आपकी खुद की राशि में गोचर भ्रमण करेंगे। बिना सोचे समझे जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन लेने से बचें। आज के दिन वर्क प्लेस पर कुछ बड़े फैसले आपको लेने पड़ सकते हैं। घर में मांगलिक कार्यक्रमों की रूपरेखा रखी जाएगी और आज के दिन मित्रों के साथ अच्छा और क्वालिटी टाइम बिताएंगे। तुला राशि के लोग भगवान गणेश को बर्फी और सेब अर्पित करें। आपका शुभ रंग रहेगा नारंगी, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं वृश्चिक राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन बारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन जल्दबाजी में कोई भी डिसीजन लेने से बचें। वर्क प्लेस पर किसी की बहकावे में या बातों में ना आए, केवल कंसंट्रेशन से अपना कार्य करें। आज के दिन रिश्वत लेने का प्रयास किया तो आपके ऊपर कार्रवाई हो सकती है। आज के दिन आर्थिक रूप से थोड़ा सा आपको फ्लक्चुएशन का सामना करना पड़ सकता है, बजट देखकर चलें। वृश्चिक राशि के लोगों को श्री गणेश को छुआरे और गुड़ के लड्डुओं का भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा हरा, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं धनु राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन ग्यारहवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए उत्तम लाभ की परिस्थितियां लेकर आएगा। आज के दिन यात्राएं आपके लिए सुखद और मंगलमय रहेगी। कार्य फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। आज के दिन आपको अपने जीवन साथी से विशेष लाभ की परिस्थितियां भी देखने को मिलेगी और घर में मेहमानों के आगमन से घर का माहौल बहुत ही हेल्दी होता हुआ दिखाई देगा। धनु राशि के जातकों को लौंग के मोदक और केले का भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा सफेद, शुभ अंक रहेगा नौ। अब आते हैं मकर राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन दसवें भाव में गोचर भ्रमण करेंगे। आज के दिन बिना सोचे समझे जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें। कोई भी कार्य फटाफट से नहीं करेंगे तो आपके लिए बेटर रहेगा। आज के दिन यात्राएं करते समय सावधानी रखें। लाइफ पार्टनर का सहयोग मिलेगा और विद्यार्थी वर्ग को आज के दिन कुछ शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। मकर राशि के लोगों को गणेश जी को तिल के लड्डुओं का भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा स्लेटी, शुभ अंक रहेगा सात। अब आते हैं कुंभ राशि पर।
आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन नवम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज का दिन आपके लिए बहुत ही भाग्यवर्धक रहेगा। आपके काम फटाफट से होते हुए दिखाई देंगे। अधूरे पड़े हुए कार्यों में बड़ी सफलता के योग बनेंगे। आर्थिक स्थिति अच्छी रहेगी और आज के दिन प्रॉपर्टी से संबंधित लेन देन के मामलों में भी सफलता मिलेगी। कुंभ राशि के जातकों को गणेश जी को बेसन के लड्डुओं का भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा केसरिया, शुभ अंक रहेगा एक। अब आते हैं मीन राशि पर। आपकी राशि से चंद्रमा आज के दिन अष्टम भाव में गोचर भ्रमण करेंगे, अतः आज के दिन बिना सोचे समझे कोई भी बड़ा निर्णय लेने से बचें। कोई भी कार्य कर रहे हैं तो उसे जल्दबाजी में बिल्कुल भी ना करें। आज के दिन आपको अपने घर के बड़ों का साथ मिलेगा और ससुराल से शुभ समाचार प्राप्त होंगे। मीन राशि के जातकों को भगवान गणेश को काजू और केले का भोग लगाना चाहिए। आपका शुभ रंग रहेगा मजेंटा, शुभ अंक रहेगा चार। तो ये है 14 जुलाई रविवार का दैनिक राशिफल। अब मैं अपनी वाणी को यहीं विराम देती हूँ। स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए। जय श्री राधे कृष्णा।
गुरुमा nidhi shrimali एक प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य हैं। उनके जोधपुर स्थित ज्योतिष संस्थान में महामृत्युंजय, काल सर्पदोष, मां बगलामुखी, विवाह बाधा निवारण पूजा एवं अन्य सभी प्रकार की पूजाएं संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा पूर्ण विधि विधान एवं शास्त्रोक्त रीति से संपन्न करवाई जाती है। अतः आज ही अपनी पूजा बुक करवाने हेतु इन नंबरों पर संपर्क करें आठ नौ पाँच पाँच छः पाँच आठ तीन छः दो।